चलिए चलिए, welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर हम BSc part one, BSc part one के लिए आपका सेमेस्टर फर्स्ट, BSc पार्ट वन के लिए सेमेस्टर फर्स्ट के लिए हम केमिस्ट्री का जितना भी कोर्स है आपका फंडामेंटल केमिस्ट्री सभी कंप्लीट कराएंगे, ठीक है। और जितने भी आपके important question आते हैं वो सब इसमें हम कवर करेंगे, ठीक। तो अब तक हमने तीन क्वेश्चन पढ़ लिए, ये हमारा आज चौथा क्वेश्चन है, ठीक है। तो कॉपी पेन लेके तैयार हो जाइए और मेरे साथ साथ लिखिए, अगर समझ में ना आए, आए तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिए, ठीक है। तो चलिए मैं बात करता हूँ आज का हमारा जो फोर्थ क्वेश्चन है वो कह रहा है निम्नलिखित अणुओं के अणुकक्षक विन्यास दीजिए, उनके बंध कोटि तथा चुंबकीय प्रकृति की व्याख्या कीजिए। अब तक हमने पढ़ा था एमओटी, क्या पढ़ा था? इससे पहले वाले लेक्चर में हमने एमओटी की बात की थी, ठीक है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी ये क्या कह रही थी। अब उसी थ्योरी के अनुसार हमें क्या बनाना है, अणु बनाना है, परमाणुओं से मिलकर क्या बनाना है, अणु बनाना है। और अणु का जो कक्षक होगा, ठीक है, उसी का हमें क्या लिखना है, विन्यास लिखना है। और साथ ही कह रहा है बंध कोटि, यानी कि दो अगर हम परमाणु ले लें, ऑक्सीजन की अगर हम बात करें तो ऑक्सीजन कितने बंधों से मिलकर बना होता है, उनके ऑक्सीजन ऑक्सीजन दो परमाणु के बीच में कितने बंध होते हैं उसी को हम कहते हैं बंध कोटि, ठीक है। तो बंध कोटि निकालने की मैं आपको बहुत ही अच्छी ट्रिक बताऊंगा। आप एक से लेकर जितने भी तीन तक हमारे बंध होते हैं, ठीक है, सभी आप निकाल दोगे एक ही ट्रिक में, ठीक है। तो बने रहिए। कह रहा है give molecular orbital configuration और following atoms and also explain bond order and magnetic properties of atoms, ठीक। आपको दे देगा, जैसे दे रखा है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन अणु आयन, हीलियम अणु और बेरिलियम का अणु, नाइट्रोजन का अणु, ऑक्सीजन का अणु और फ्लोरीन का अणु, और ये हमारा है कार्बन। आपको यहाँ पर आठ मॉलिक्यूल उसने दे रखे हैं। हो सकता है एग्जाम में आपको कुछ कम दे दे, तीन या चार दे दे या दो दे दे, उनका ही आपसे पूछ लिया जाए कि अणुओं के अणु कक्षक विन्यास का विन्यास लिखिए और बंध कोटि और उनकी जो भी चुंबकीय प्रकृति है उसको पूछ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको आठ मॉलिक्यूल दे रखे हैं, तो इनमें आपको क्या लिखना है, अणुकक्षक विन्यास। और या दूसरा कह रहा, दूसरा पूछ रहा कह रहा अणुकक्षक सिद्धांत के आधार पर समझाइए कि ऑक्सीजन अनुचुंबकीय तथा नाइट्रोजन प्रतिचुंबकीय है। दो क्वेश्चन इसमें दे दिए हैं, पहला पूछ रहा है अणुकक्षक विन्यास और दूसरा कह रहा है कि अणुकक्षक सिद्धांत सिद्धांत के आधार पर यह बताइए कि जो हमारा ऑक्सीजन एटम है वो अनुचुंबकीय होता है और वहीं नाइट्रोजन एटम हमारा कैसा होता है, नाइट्रोजन अणु कैसा होता है हमारा, चुंबकीय होता है, ठीक है, प्रतिचुंबकीय। तो ये हमें एक्सप्लेन करना है, चलिए एक्सप्लेन करते हैं।
सबसे पहले हमने ले लिया हाइड्रोजन एटम, ठीक है, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल। तो नंबर एक हमारा है हाइड्रोजन अणु, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल। कह रहा हाइड्रोजन अणु दो हाइड्रोजन परमाणुओं के संयोग से बना होता है, ये तो आप भी जानते हैं, ठीक है। प्रत्येक हाइड्रोजन परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस वन होता है, क्योंकि उसके ऑर्बिटल में केवल एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, तो वही होगा वन एस वन। इस प्रकार एच टू अणु में एक प्लस एक बराबर दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। भाई एच टू अणु में कितने हाइड्रोजन हो गए? दो हाइड्रोजन। और एक अणु में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? एक, तो कुल मिला के कितने इलेक्ट्रॉन हो गए यहाँ पर? दो इलेक्ट्रॉन आपके हो जाएंगे। दोनों इलेक्ट्रॉन वन एस वन यानी ये सिग्मा वन एस बंधी आणविक कक्षकों में भरे जाते हैं, जबकि सिग्मा स्टार, सिग्मा स्टार कल हमने पढ़ा था एमओटी में, हमने आपको बताया था, जो हमारा सिग्मा, पाई और डेल, ये ग्रीक भाषा के शब्द हैं। ये क्या बताते हैं? ये बताते हैं हमारे अणुओं के कक्षक, ठीक है। और जो एसपीडी होते हैं वो हमारे परमाणुओं के कक्षक बताते हैं। अच्छा, तो यहाँ पर ये अणु जो एच, एच टू अणु बनेगा उसका ये एंटी बॉन्डिंग वाला है, ठीक है। विपरीत बंधी आणविक कक्षक रिक्त होती है, इसमें कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होता, ठीक है, उसके एंटी बॉन्डिंग में केवल किसमें होते हैं? बंधी में, जो बंध बनाते हैं। कह रहा अतः एच टू अणु का अणु कक्षक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न प्रकार लिखा जा सकता है। तो देखिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम तभी लिखेंगे जब हम उसका क्या कर लेंगे, एमओटी पूरी तरह से तैयार कर लेंगे, ठीक है। और बंध कोटि, इसमें आपकी एच टू ओ की क्या पूछ रहा है, ये बंध कोटि, ठीक है, इसको भी अभी हम निकालेंगे। तो देखते हैं हम पहले, ये सब समझ में आएगा, ठीक है, किस तरह से हम बंध कोटि निकालेंगे। कह रहा है दो हाइड्रोजन अर्थात एच टू अणु में दो हाइड्रोजन परमाणु एकल बंध द्वारा जुड़े रहते हैं, यानी कि दोनों हाइड्रोजन परमाणु के बीच में बंध कितना होगा, एक बॉन्ड होगा, ठीक है। ये अभी हम बताएंगे ये किस तरह से आता है। चूंकि इसमें युग्मित इलेक्ट्रॉन है, अतः अणु की प्रकृति कैसी होगी, प्रतिचुंबकीय होती है। अणु की प्रकृति कैसी होगी, प्रतिचुंबकीय। इलेक्ट्रॉन इसमें कैसे होते हैं, सभी इलेक्ट्रॉन हमारे पेयरिंग होते हैं, ठीक है। जब पेयरिंग होंगे तो वो कैसा होगा, प्रतिचुंबकीय होगा, जिसे हम डायामैग्नेटिक कहते हैं। मान लो हाइड्रोजन अणु का हमने अणु कक्षक ऊर्जा स्तर आरेख निम्न चित्र में दर्शाया गया, ठीक है। देखिए कैसे होता है। ये हमारा क्या है, हाइड्रोजन अणु है। अब ये हाइड्रोजन अणु है तो दो प्रकार, दो परमाणु से मिलकर बना होता है, एक हाइड्रोजन ये और एक हाइड्रोजन ये। ये दोनों परमाणु हैं, दोनों परमाणु आपस में मिलकर क्या बना रहे हैं, अणु का निर्माण कर रहे हैं। जो अणु कौन सा हमारा, हाइड्रोजन अणु है। अब देखो इसमें हम क्या पढ़ते हैं कि इनके जो ऑर्बिटल होते हैं, एस का कौन सा, हाइड्रोजन का कौन सा ऑर्बिटल होगा, वन एस, ठीक है। इसके वन एस में ही एक इलेक्ट्रॉन होता है। ये हमारा क्या है, हाइड्रोजन का वन एस ऑर्बिटल। ये दूसरे वाले हाइड्रोजन का हमारा क्या है, वन एस ऑर्बिटल, ठीक है। इसमें भी कितना इलेक्ट्रॉन होगा, एक इलेक्ट्रॉन होगा। अब ये दोनों आपस में ओवरलैप कर जाते हैं, ठीक है। कल हमने पढ़ा था एस एस ऑर्बिटल ओवरलैप कर जाते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें क्या होता है, ये, ये जो हमारे परमाणुओं के ऑर्बिटल होते हैं, इन परमाणुओं के ऑर्बिटल की ऊर्जा कैसी होती है, समान ऊर्जा। इनकी ऊर्जा कैसी होगी, लगभग समान ऊर्जा के परमाणु ऑर्बिटल ही, परमाणु ऑर्बिटल ही आपस में अतिव्यापन करके क्या बनाते हैं, विभिन्न ऊर्जा के आणविक ऑर्बिटल बनाते हैं। तो इनकी ऊर्जा दोनों की कैसी होगी, समान। ये भी बना इसका, ये भी बना इसका है, ठीक। अब देखो ये हमारा, ये यहाँ पर एक लाइन होती है जो दर्शाती है एनर्जी गैप को। तो ये ऊपर से नीचे से ऊपर की ओर ऊर्जा बढ़ती जाएगी, नीचे जो हमारा ऑर्बिटल होगा इसकी ऊर्जा कैसी होगी, कम, ऊपर वाले ऑर्बिटल की ऊर्जा नीचे वाले की तुलना में कुछ ज्यादा होगी, ठीक है। तो यहाँ से देखो ये हमारा क्या है, एस का ऑर्बिटल है, ठीक है। तो अगर एस ऑर्बिटल है, अगर परमाणु की अगर हम बात करते, सॉरी परमाणु की अगर हम बात करते, परमाणु में एस ऑर्बिटल होता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर अणु है हमारा, तो एस की जगह हम क्या लिखेंगे, उसको सिग्मा से डिनोट करेंगे। अणु का कक्षक हम किससे लिखते हैं, सिग्मा से। तो sigma one S, one S है, ठीक है, किसका, अणु का। ये एंटी बॉन्डिंग में पहुंच गया, तो इसको हम कहते हैं सिग्मा स्टार और वन एस। जितना इधर होंगे भाई, जितने परमाणु के कक्षक आपस में मिलके, अ, अणु के उतने ही, अ, आणविक बनाते हैं, ठीक है, उतने ही कक्षक बनाएंगे अणुओं के। परमाणु के जितने कक्षक होंगे उतने ही कक्षक हमारे किसके प्राप्त होंगे, अणु के, ठीक है। एक कक्षक ये, एक कक्षक ये, दो कक्षक है हमारे पास परमाणु के, ठीक। तो अणुओं के हमारे कितने, अणुओं के भी हमें कितने कक्षक मिलेंगे, दो, एक ये और दूसरा ये। अब देखो एस, एक एस का इलेक्ट्रॉन ये और एक एस का इलेक्ट्रॉन ये, ये दोनों कहाँ जाएंगे, इसमें, सिग्मा वन एस में, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन आपने पढ़ा होगा, हुंड, पाउली, इन सभी को आपने अच्छे से पढ़ा होगा, ठीक है। नहीं पढ़ा है तो पढ़ लीजिए, पहले वीडियो में हमने उसमें पढ़ा दिया है। तो इनको इलेक्ट्रॉन तब तक भरते हैं जब तक कि हमारा एक कक्षक पूरी तरह से भर ना जाए, यानी कि उसमें पेयरिंग ना हो जाए। तो जब तक हम उसमें क्या करते हैं, मान लो हमारे अगर ये पी ऑर्बिटल है तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, अधिक से अधिक छह इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, और हमारे पास पांच इलेक्ट्रॉन हैं, तो हम क्या करेंगे, एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक और एक, पहले एक एक इलेक्ट्रॉन करके भरेंगे। अगर बचे इलेक्ट्रॉन होते हैं तो हम उसमें क्या कर देते हैं, पेयरिंग। तो हमने पहले एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से उठाया और इलेक्ट्रॉन हमारे पास बच गया है, तो इस, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन उठा के हमने यहाँ रख दिया, ठीक है। तो ये हमारा क्या बन गया, एच टू मॉलिक्यूल बन गया। अच्छा, तो ये लिखा है एच टू अणु का कक्षक ऊर्जा स्तर आरेख, ठीक। अब देखो इसका अगर हम इलेक्ट्रॉनिक की, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करें, ठीक है, किसकी बात करें हम, इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, चलिए अभी देखते हैं। ये इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, ई सी, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यही होता है, ठीक है, वन एस टू, इसमें कितने सिग्मा वन एस और टू। ये हो गया आपका हाइड्रोजन अणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक है, जो हमसे पूछा गया था। चलिए यहाँ पर हमारा हाइड्रोजन अणु खत्म होता है। दूसरा कह रहा है हाइड्रोजन अणु आयन, क्या है दूसरा हमारा है हाइड्रोजन अणु आयन, हाइड्रोजन अणु ion, hydrogen molecule ion H two plus. Hydrogen अणु आयन के निर्माण में हाइड्रो एक हाइड्रोजन परमाणु तथा एक H plus ion परस्पर संयुक्त होते हैं। जब हाइड्रोजन पे हाइड्रोजन का अणु बनेगा, आपको यहाँ पे देखो कॉर्नर पे देखो H2 है और क्या इस पे एक प्लस लगा हुआ है। भाई H कितने हैं, दो, प्लस का चार्ज कितना, एक, तो ये एक प्लस का चार्ज किसी एक हाइड्रोजन परमाणु पे रहा होगा, दो में से एक पे नहीं होगा, एक पे प्लस का चार्ज होगा। तो प्लस का चार्ज मतलब उस पे एक प्लस का चार्ज है तो उसके अंदर का जो एक इलेक्ट्रॉन है वो बाहर निकल चुका होगा, ठीक है। दूसरा जो बचा हुआ है हमारा एक हाइड्रोजन परमाणु, इस पे क्या होगा, इसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है, इसके नाभिक में। तो कह रहा है इसमें केवल एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है, एक ही इलेक्ट्रॉन होगा, एक हाइड्रोजन वाला, जिसपे प्लस का उसका इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। जो सिग्मा वन एस बंधी आणविक कक्षक में भरा जाता है, कहाँ भरा जाएगा, वन एस में, ठीक है, सबसे नीचे लोअर एनर्जी वाले में। जबकि anti bonding sigma star one S विपरीत बंधी आणविक कक्षक रिक्त रह जाती है, उसमें इलेक्ट्रॉन जब होगा ही नहीं तो ऊपर जाएगा कहाँ से, ठीक है। इसका, इसका अणु कक्षक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्नलिखित है। ये यहाँ पर हम लिखेंगे इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक है, कैसे लिखेंगे, चलिए पहले हम इलेक्ट्रॉनों को भर लेते हैं, आणविक कक्षक बना लेते हैं, उसके बाद ही लिखा जाएगा, इससे पहले आपको नहीं लिख पाओगे, ठीक है। तो उसके बाद में हम क्या देखेंगे, बंद कोटि देखेंगे। ऊपर सॉरी हाइड्रोजन का हमने बंद कोटि नहीं निकाला था, ये देखो हाइड्रोजन का बंद कोटि, ये, ये हाइड्रोजन का बंद कोटि, बंद कोटि का सूत्र होता है N B minus N A upon two. Non bonding के इलेक्ट्रॉन और एंटी बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन, इनमें इनको घटा के और दो से क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है, ठीक है। अब ये देखो एन बी क्या होता है, बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन, ये जो नीचे रहते हैं इस एनर्जी लेवल से जो नीचे होते हैं उनको हम कहते हैं बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन। क्या कहते हैं, B M O, bonding molecular orbital, ठीक है, ये बंद बनाते हैं। तो बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन कितने हमारे पास, केवल इसी में है दो, तो यहाँ पे लिख दो दो, ठीक है, दो। एंटी बॉन्डिंग में कोई भी नहीं है, ठीक है, इसको कहते हैं A B M O, anti bonding molecular orbital. तो इसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो दो में से जीरो घटा दो कितना बचेगा, दो बचेगा, बटे दो से भाग कर दो कितना आ जाएगा, एक। मतलब कि हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में कितना बंद आ जाएगा, एक बंद आ जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया आपका बंद कोटि। इसी तरह से हम हीलियम की बात कर, सॉरी हाइड्रोजन प्लस आयन की बात कर रहे थे। हाँ, यहाँ पर हम देखेंगे इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास और ये बंद कोटि हम जब भी निकालेंगे हमें पहले पता होना चाहिए कि एंटी बॉन्डिंग में कितने हैं और बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, ठीक है। तो ये हम पहले इनका आणविक कक्षक बना लेते हैं। अर्थात H two plus ion की बंध बंधन कोटि सामान्यतः सहसंयोजक बंध की आधी होती है। बंधी आणविक कक्षक one S sigma one S में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होने के कारण इनकी प्रकृति कैसी होगी, अनुचुंबकीय होगी, ठीक है। कह रहा है एच टू आयन का आणविक कक्षक ऊर्जा स्तर आरेख चित्र में दर्शाया गया है। अभी हम देखेंगे ये चुंबकीय, इसकी प्रतिचुंबकीय और अनुचुंबकीय ये क्या होता है, कैसे आता है। तो ये हमने ले लिया एच टू प्लस का अणु, इसमें केवल एक ही हाइड्रोजन पर हमारा क्या होगा, एक ही हाइड्रोजन में इलेक्ट्रॉन होंगे और दूसरा जो हाइड्रोजन होगा इस पे क्या होगा, प्लस का चार्ज होगा, इसमें इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। तो ये देखो, ये हमारा एस वन एच एच का है और ये हमारा एच प्लस आयन का परमाणु है। तो एच इसका क्या हो जाएगा वन एस वन और इसका क्या हो जाएगा वन एस जीरो। तो ये हमने ले लिया इसका एस ऑर्बिटल और इसका ये एस ऑर्बिटल, ऊर्जा इन दोनों की लगभग कैसी है, समान है, ऊर्जा समान है। तो ये दोनों आपस में क्या करेंगे, अतिव्यापन करेंगे। तो भाई देखो ये इस, इसको हम क्या कहते हैं, बॉन्डिंग का ऑर्बिटल, ठीक है, बॉन्डिंग का ऑर्बिटल। तो इसका इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा सिग्मा वन एस में, कहाँ जाएगा, सिग्मा वन एस। सिग्मा क्या है, आणविक कक्षक है, ठीक है। इसमें इलेक्ट्रॉन है ही नहीं तो यहाँ नहीं जाएगा, तो इसमें केवल एक ही इलेक्ट्रॉन रहेगा। और एंटी बॉन्डिंग में जाने के लिए हमारे पास बचा ही नहीं है, तो यहाँ पर भी क्या रहेगा, ये सिग्मा स्टार वन एस क्या रहेगा हमारा, एम्प्टी रहेगा, खाली रहेगा। तो इसके अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करें, यानी कि इलेक्ट्रॉन विन्यास की बात करें, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा, सिग्मा वन एस और ये वन, ये हो जाएगा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, आणविक विन्यास। अब हम इसकी बात करते हैं बंद कोटि। बंद कोटि में मतलब हाइड्रोजन हाइड्रोजन दो बॉन्ड दे रखे, दो परमाणु दे रखे, एक पे प्लस का चार्ज है, तो इन दोनों के बीच में बंध कितना आएगा। तो यहाँ पर देखो N B minus N A बटे दो, तो एन बी क्या होते हैं, जो बंध बनाते हैं, बंध बनाने में भाग लेते हैं, यही बंध बनाने में भाग लेते हैं। कितना इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ लिख दो एक। एक कितना है, इसमें ऊपर एंटी बॉन्डिंग में आपको कोई इलेक्ट्रॉन नजर नहीं आ रहा, तो वहां पर क्या हो जाएगा जीरो। तो हम क्या लिख देंगे, one minus zero is equal to one minus zero upon two, ये आ गया one minus zero upon two. तो आप एक को दो से भाग कर दो, कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट पाँच। यानी कि ये जो हमारा H और H plus का अणु दे रखा है, इसके बीच में जो Bond order होगा वो कितना होगा, आधा होगा। कितना होगा, आधा। यानी कि ये जो बंध है ये पूरी तरह से पूरी एक दूसरे को पूरी तरह से कवर नहीं करा होगा, ठीक है, थोड़ा शॉर्ट हो जाएगी इसकी लेंथ, हाफ रह जाएगा। अगला है हमारा थर्ड हीलियम का परमाणु एच ई, ये तीसरा है हमारा हीलियम का अणु, ठीक है। तो हीलियम का अणु भी दो, दो हीलियम परमाणुओं से मिलकर बना होगा। हम जानते हैं कि कह रहा है हीलियम परम-, हीलियम परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है, वन एस टू। ये हीलियम का जो अणु होता है वो दो परमाणुओं से मिलकर बना होता है, एच ई और एच ई। तो इन दोनों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अगर हम बात करें, इनका परमाणु क्रमांक कितना होता है, दो।
तो इसका जब परमाणु क्रमांक दो होगा तो एच ई का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा, वन एस टू और वन एस टू ही रहेगा, ठीक है। और दूसरे एच ई का भी यही हो जाएगा क्या, वन एस टू, ठीक है। तो इन दोनों का क्या हो गया आपका one S two, one S two. तो कुल मिला के इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे, दो इलेक्ट्रॉन आपके ये हैं और दो इलेक्ट्रॉन ये हैं, one S two, one S two कितने हो गए, कुल मिला के आपके पास दो और दो चार इलेक्ट्रॉन हो गए, जो निम्न प्रकार से भरे जाते हैं। ये हम तभी भरेंगे जब हम इसका ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल पूरा बना लेंगे, ठीक है। और बंध कोटि भी हम तभी निकालेंगे जब हम इसको नीचे देख लेंगे, ठीक है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल देख लेंगे। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हम बनाते हैं, ये देखो कह रहा है अतः हीलियम अणु का बनना संभव नहीं है, अर्थात इसलिए यह एक परमाणुक है, एक परमाणु का हीलियम अणु का अणु कक्षक ऊर्जा स्तर आरेख निम्न चित्र में दर्शाया गया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ये हमारे पास क्या है, एच ई के दो परमाणु हैं, ठीक है। ये हाइड्रो हीलियम का मॉलिक्यूल है जो एच ई और एच ई दो परमाणुओं से मिलकर बना है। अब इन दोनों के हमें क्या लेने हैं, ऑर्बिटल लेने हैं। ये हमारा हीलियम का एक परमाणु आ गया, ये हमारा हीलियम का अणु है, यहाँ पर एच ई टू होगा, सॉरी, ये हमारा हीलियम का अणु है। अब हीलियम का अणु का हमने क्या ले लिया, वन एस, वन एस में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दो, और इसके भी वन एस में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दो इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। अब ये दोनों इलेक्ट्रॉन समान ऊर्जा के ऑर्बिटल हैं और इधर को क्या है, ऊर्जा ऊपर की तरफ ऊर्जा बढ़ती जाएगी। ये जो लाइन होती है ये क्या बताती है, ऊर्जा को बताती है, ठीक है। यहाँ से ऊर्जा नीचे को कम होगी और ऊपर ऊर्जा आपकी अधिक होगी, ठीक है, अधिक और कम। जहां भी ऊपर ऊर्जा अधिक होगी ये कैसा होगा, कम स्थायी होगा, नीचे ऊर्जा हमारी कम होगी ये कैसा होगा, अधिक स्थायी होगा, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब देखो इसका वन एस वाले का और इस वन एस वाले का, इन दोनों में दो दो इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ पर हमारा क्या बनेगा, सिग्मा वन एस। अब एक इलेक्ट्रॉन यहाँ का, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ का, तभी तो इसमें दो होंगे, तो इसको हम क्या कर देंगे, सिग्मा वन एस टू। अब देखो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ भी रिमेनिंग रह गया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ भी, दोनों तरफ एक एक इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है, तो ऊपर जो खाली पड़ा बॉक्स है हमारा ऑर्बिटल है, इसमें एक एक इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, तो इसको हम क्या कहेंगे, sigma star one S two. तो क्या हो गया, सिग्मा वन एस टू और sigma star one S two. तो अब हम देख लेते हैं कि इसका जो आणविक विन्यास है वो किस तरह से भरा जाएगा, ठीक है। आणविक विन्यास, आणविक विन्यास यही हमसे पूछ रहा है, ठीक है। तो आणविक विन्यास हम यहाँ पर भर लेते हैं। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, ये यहाँ पर देखो one S two, sigma, sigma one S two, और दूसरा क्या है, sigma star वन एस टू। बस यही होता है आपका आणविक विन्यास। आणविक विन्यास मतलब जितने भी इलेक्ट्रॉन यहाँ आप फिल कर रहे हैं, ठीक है, जितने भी इलेक्ट्रॉन आप यहाँ फिल कर रहे हैं, नीचे से आप लिखना शुरू कर दीजिए। पहले नीचे वाले को लिखिए, फिर उससे ऊपर वाले को, फिर इससे और ऊपर अगर है तो उसको, नहीं है तो आपका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहीं पे रुक जाएगा। अब हम इसके बीच में Bond order की बात करते हैं, ठीक है। बंध कोटि की अगर हम बात करें किसके बीच में, एच ई टू के बीच में, एच ई टू के बीच में अगर हम बंध ऑर्डर की बात करें तो हमारा फार्मूला वही हो जाएगा N B minus N A upon two. तो एन बी, बी मतलब बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन कितने हैं नीचे, दो, तो दो माइनस एंटी बॉन्डिंग में कितने हैं, इसमें भी दो हैं, तो दो माइनस दो बटे दो, तो यहाँ से कितना आ जाएगा हमारा जीरो। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा एच ई मॉलिक्यूल होता है, एच ई टू मॉलिक्यूल होता है, ये बंध नहीं बनाता है, यानी कि इनके बीच में बंध नहीं बनता है, इसलिए इसका एच ई टू मॉलिक्यूल का बनना कैसा है, इसका बनना संभव नहीं है। अर्थात हीलियम क्या है, एक परमाणुिक गैस है, ये आपस में मिलके अणु का निर्माण नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया हीलियम का मॉलिक्यूल। नेक्स्ट है हमारा बेरिलियम, ठीक, इसमें आठ मॉलिक्यूल के बनाने हैं तो थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है, ठीक है, वीडियो थोड़ी लेंथी हो जाएगी, बट आपको सबको अच्छे से याद करना है, पता नहीं कौन से आपको दो तीन या तीन चार दे दे, ठीक है, अच्छे से समझ लेना। बेरिलियम अणु यानी कि बी ई टू, अब हमारा है फोर्थ पॉइंट है बेरिलियम अणु। तो भाई बेरिलियम अणु कह रहा है बेरिलियम अणु दो बेरिलियम परमाणुओं के संयोग से बना होता है। बेरिलियम परमाणु कितने होंगे इसमें, दो, वन प्लस वन, ठीक है, तो ये दो बेरिलियम परमाणु से मिलकर बना होगा। कह रहा है प्रत्येक बेरिलियम परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है, वन एस टू और टू एस टू। देखो बी ई का परमाणु क्रमांक कितना होता है, चार, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के विन्यास कितना हो जाएगा, वन एस टू और two S two, sorry comma one S two और टू एस टू। <clears throat> तो एक में देखो, एक में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए आपके, चार, तो दो में कितने हो जाएंगे, आठ। ये दूसरा हमारा बेरिलियम का, इसमें इसका भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना है, वन एस टू, सॉरी यहाँ लिख दो बेरिलियम दूसरा, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा, वन एस टू और टू एस टू, तो इसमें कितने हो गए, चार। तो बेरिलियम अणु में कुल मिला के कितने इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं आपके, आठ इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है इसके वन एस टू या के, भाई जो हमारी फर्स्ट सेल होती है उसको हम एस या के सेल कहते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में भाग नहीं लेते हैं, जो पहले यानी कि पहले वाले इलेक्ट्रॉन होते हैं वो भाग बनाने में बंद, मतलब बंध बनाने में भाग नहीं लेते हैं। बंध बनाने में भाग कौन से लेते हैं, जो सबसे आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी कि सबसे बाहरी कोष में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में भाग लेते हैं, अतः बंधहीन होते हैं, बंध नहीं बनाते तो कैसे हो जाएंगे, ये बंधहीन हो जाएंगे, हो जाएंगे। शेष दो प्लस दो, शेष दो प्लस दो यानी कि जो एस ऑर्बिटल में जो हमारे बचे हुए हैं दो प्लस दो, दो इस एस में और दो इस एस में, शेष दो प्लस दो चार electron sigma two S, sigma two S तथा सिग्मा स्टार टू एस बंधी तथा विपरीत बंधी आणविक कक्षकों में भरे जाते हैं। इस प्रकार बी टू का अणु का कक्षक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न प्रकार से हम इसको देख सकते हैं, ठीक है। किस प्रकार हम लिख सकते हैं, आणविक कक्षक विन्यास, ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये अणु का कक्षक विन्यास है, ठीक है। बी ई अणु का कक्षक विन्यास है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो इसको, इसको, इसको हम कैसे देखेंगे, ये नीचे जब हम इनको इलेक्ट्रॉनों को भर लेंगे, आणविक कक्षक बना लेंगे, तो बस वही आणविक कक्षक ही हम क्रम से लिख देते हैं, वही क्या हो जाता है, आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाता है, ठीक है। तो कह रहा है अर्थात बेरिलियम अणु का बनना संभव नहीं है, क्यों, इसका अणु कक्षक ऊर्जा स्तर आरेख नीचे दिखाया गया। अब हमें ये देखना है कि जो बेरिलियम अणु है इसका बनना संभव क्यों नहीं है, ठीक है। इसको ये क्लैरिफाई करेंगे अभी, ठीक है। देखो यहाँ पर तो हमने क्या, हमारे पास क्या है, बी ई टू, इसमें दो बी ई है, एक बी हमारा ये है और दूसरा बी ई हमारा ये है। तो हमने एक बी परमाणु ये ले लिया और दूसरा बी परमाणु ये ले लिया, ये दोनों मिलके क्या बना देंगे, एक बी का अणु बना देंगे। अब हमें देखना है बी का क्या होता है, वन एस टू और टू एस टू, ऐसे इस बी का वन एस टू और टू एस टू होगा, ठीक। अब देखो हमने सबसे पीछे से लिखना शुरू करते हैं, पहला क्या है हमारा टू एस टू, तो हमने दो एस वाले दो एस वाले का ऑर्बिटल ले लिए हैं, ठीक है, परमाणु के, हाइड्रोजन परमाणु का टू एस ऑर्बिटल है, ये है, ये टू एस ऑर्बिटल है, इनकी ऊर्जा कैसी है, समान है। तो अब हम इनमें जब इनका आणविक कक्षक बनाते हैं तो इसको देखो टू है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम सिग्मा टू एस टू, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से आएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से आएगा और ये पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। एक इलेक्ट्रॉन इसमें बचा है, एक इलेक्ट्रॉन इसमें बचा है, ठीक है। दोनों इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएंगे, sigma star two S two, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, ये दो इलेक्ट्रॉन फिर ऊपर पहुंच जाएंगे। तो क्या हो जाएगा, sigma two S two sigma star two S two. ये किसकी बात थी, ये थी हमारी टू एस ऑर्बिटल की, ठीक है। इसके नीचे इसमें एक ऑर्बिटल और है, कौन सा है ये, इसका एक जो बचा हुआ ऑर्बिटल है वन एस टू, यहाँ पर इन दोनों का one S two one S two बचा हुआ है। अब हम उसको जरा फिल करते हैं, उसको किस तरह से फिल करेंगे, ये देखो ये हमने ले लिया वन एस टू और ये हमारा क्या है वन एस टू, किसका, बेरिलियम का, बेरिलियम का वन एस वन एस वाला ऑर्बिटल है, दोनों में दो दो इलेक्ट्रॉन है। अब देखो ये क्या बनाएगा, आणविक कक्षक, और ये भी इसका आणविक कक्षक बना लेते हैं, ठीक है। दो भिन्न ऊर्जा वाले हम आणविक कक्षक खींच लेते हैं, कितने, उतने ही जितने की परमाणु के ऑर्बिटल भाग ले रहे हैं, एक दो, तो दो हमने खींच लिए। तो अब ये जो इलेक्ट्रॉन की इलेक्ट्रॉन भरते हैं इनको एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन होगा, दो। ऐसे ही एक इनका बचा हुआ इलेक्ट्रॉन और इसका बचा हुआ इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुंच जाएगा, ऊपर पहुंच जाएगा एंटी बॉन्डिंग में। तो ये क्या होगा, सिग्मा वन एस टू और sigma star one S two. तो अगर हम इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करें, यानी कि आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की बात करें, तो क्या हो जाएगा, ये देखो यहाँ दे रखा है sigma star one S two और sigma one S two, sigma star one S two, two, sigma two S two, sigma star two S two, यही दिख रहा है आपको। देखो ये है, ये sigma one S two, sigma star one S two और sigma two S two, sigma star two S two, इन्हीं को लाइन से आप अरेंज कर दीजिए, वही आपका क्या हो जाएगा, आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा। अब हमारा है नेक्स्ट नाइट्रोजन, फिफ्थ हमारा क्या है, नाइट्रोजन अणु, ठीक है। तो नाइट्रोजन अणु भी दो परमाणुओं से मिलकर बना होगा, यह दो नाइट्रोजन परमाणुओं के संयोग से बनता है, जिसमें, जिनमें प्रत्येक परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या रहता है, one S two, two S two और टू पी थ्री, यानी कि एक नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या रहेगा, one S two, two S two और ये हो जाएगा आपका टू पी थ्री, क्योंकि इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, सात। तो इसी तरह से दूसरे वाले नाइट्रोजन का भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कुछ सेम ही रहने वाला है, one S two, two S two और ये आपका हो गया टू पी थ्री। तो ये दोनों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो गया, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि इसके बाहरी कोश में, इसके बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं। भाई इसकी क्या होती है, संयोजकता होती है, ठीक है। तो बाहरी कोश क्या होता है, ये पहला वाला कोश तो इनका भरा हुआ है, लेकिन ये दूसरा वाला कोश, दूसरे में कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं, आठ इलेक्ट्रॉन, लेकिन यहाँ पर कितने, तीन और दो पांच। बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है, पांच, इसलिए इसकी वैलेंसी कितनी होती है, ये तीन और पांच, दो वैलेंसी शो करता है, ठीक है। तो इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहाँ पर हम लिखेंगे कब, जब हम पहले मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना लेंगे, और बंद कोटि भी हम इसकी अभी फाइंड करेंगे, ठीक है। ऊपर वाले में अगर आपने बंद कोटि नहीं निकाली है तो आप इसी तरह से एंटी बॉन्डिंग और नॉन बॉन्डिंग, बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन लिख लीजिए। N B minus N A upon two, N B में कितने इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर, ये देखो नीचे नीचे दो इसमें वन एस वाले में भरे हैं, दो दो एस वाले में भरे हैं, तो कितने हो जाएंगे चार, और दो ही sigma star, sigma star one S वाले में, दो ही सिग्मा स्टार टू एस वाले में, तो कितने हो गए चार। तो चार माइनस चार बटे चार माइनस चार बराबर जीरो बटे दो, तो यहाँ से कितना आ जाएगा जीरो। यानी कि हम कह सकते हैं कि बी जो मॉलिक्यूल होता है इनके बीच में भी बंध नहीं बनता है, इनका भी बनना कैसा है, असंभव है, ठीक है। और ये कैसा होगा आपका, इसमें देखो सभी इलेक्ट्रॉन हमारे कैसे हैं, पेयरिंग है, सभी इलेक्ट्रॉन कैसे हैं, पेयरिंग है, यानी कि युग्मन है। तो युग्मन वाले को हम कहते हैं डाया, क्या कहते हैं, डाया, यानी कि इसको हम कहते हैं प्रतिचुंबकीय। अगला हमारा नाइट्रोजन का है, ठीक है। नाइट्रोजन हमने, हमने ये पढ़ लिया था, इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इतना हो गया, और Bond order भी हम कब पढ़ेंगे, जब हम पहले मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को बना लेंगे। तो कह रहा है चलो ये जो देखने वाली लाइन है ये हमें मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के बाद में देखनी है, पहले आप इसको देख लीजिए मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को। तो नाइट्रोजन हमने ले लिया है, नाइट्रोजन यानी कि इसमें दो परमाणु आपके मिले रहेंगे, एक नाइट्रोजन और आपका ये दूसरा नाइट्रोजन, एक नाइट्रोजन का परमाणु दूसरा नाइट्रोजन का परमाणु, ये आपस में मिलकर क्या बना लेंगे, N2 का मॉलिक्यूल बना लेंगे, ठीक है। तो अब देखो इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है, वन एस टू होता है आपका, और ये टू एस टू और टू पी कितना होता है थ्री। यहाँ पर भी सेम होगा, वन एस टू और टू एस टू और टू पी आपका कितना हो जाएगा यहाँ पर थ्री। तो सबसे पहले हम पीछे वाले लास्ट वाले कक्षक को भरना शुरू करते हैं। पी पी कक्षक हमने दोनों के ले लिए, तो पी में देखो कितने इलेक्ट्रॉन है, तीन इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन, हमने यहाँ पर इनको फिल कर लिया है। ठीक ऐसे ही हमने यहाँ पर इस वाले को भी दूसरे नाइट्रोजन के तीन इलेक्ट्रॉनों को फिल कर लिया है। अच्छा, तो ये हमारे हो गए तीन तीन इलेक्ट्रॉन। अब देखो इसमें कितने कक्षक हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छह कक्षक हैं, दो परमाणु के छह कक्षक हैं। तो जो अणुओं के कक्षक बनेंगे वो भी हमारे कितने बनेंगे, छह बनेंगे, ठीक है, वो कितने बनेंगे, छह बनेंगे। तो यहाँ पर टू पी है, तो टू पी में क्या होता है, टू पी एक एक्स होता है और टू पी हमारा क्या होता है, एक वाई होता है, और हमारा टू पी क्या होता है, एक जेड होता है। ये तीन होते हैं, two P X, two P Y और टू पी जेड। यहाँ पर जो हमारा ये जेड कक्षक है ये क्या बनाता है, इसको हमने लिख दिया जेड, और इधर लास्ट वाले को हमने लिख दिया पी जेड। ये जो पी जेड पी जेड मिलके आपस में बनाते हैं, ये बनाते हैं सिग्मा बंध। क्या बनाते हैं, सिग्मा बंध, ठीक है। ये पहले से ही कौन, मतलब, अ, वैज्ञानिकों ने जो है बता रखा है कि जो P Z P Z orbital हैं वो आपस में मिलके क्या बनाएंगे, एक सिग्मा बॉन्ड का निर्माण करेंगे, और बचे हुए हमारे जो पी एक्स पी वाई हैं ये क्या बनाते हैं, पाई बॉन्ड का निर्माण करते हैं। अच्छा, तो यहाँ से देख लो हमें कितने बनाने, छह बनाने, तो हमने दो सेम ऊर्जा के बना लिए, ठीक है, दो हमने क्या बना लिए, P, A, pi two P X और पाई टू पी वाई। ये कैसे होते हैं, दोनों बराबर होते हैं, क्या होते हैं, ये दोनों इक्वल होते हैं। और उसके ऊपर हमारा बचा हुआ क्या है, सिग्मा टू पी जेड, ये सिग्मा बंध बनाता है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर सिग्मा लिख दिया। और ये सिग्मा, सॉरी यहाँ पाई होगा, सिग्मा नहीं, pi star two P X और pi star two P Y, ये दोनों पाई बंध बनाते हैं। यहाँ पर क्या होगा, सिग्मा स्टार आपका टू पी जेड। अब देखिए यहाँ से एक एक इलेक्ट्रॉन निकलना शुरू करेगा, ठीक है, एक एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ जाएगा, टू पी एक्स में भर जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, तो कितने हो जाएंगे यहाँ पर, दो इलेक्ट्रॉन आपके भर जाएंगे। ऐसे ही एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, तो यहाँ पर कितने हो जाएंगे आपके, दो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, ठीक है। तो कितने पी में हमारे पास इलेक्ट्रॉन कितने हैं, छह, हमारे कितने भर गए, चार भर गए। अब बचे हुए इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएंगे, एक इसका बच गया, एक इसका बच गया, इनको हमने कहाँ डाल दिया, पी जेड में, सिग्मा टू पी जेड में, ठीक। तो ये हमारा क्या भर गया, पी ऑर्बिटल वाला, पी ऑर्बिटल के हमने क्या बना लिए, आणविक कक्षक बना लिए। अब हमारे पास बचा हुआ क्या है, टू एस, क्या बचा हुआ है, टू एस टू, ये भी हमारे पास क्या है, टू एस टू, किसका है हमारा, ये नाइट्रोजन का है, ठीक है। तो अब ये टू एस टू की अगर हम बात करें तो कितने हमारे पास, दो हैं, तो इसके दो ही बनेंगे आणविक, आणविक कक्षक, एक हमने ऊपर खींच लिया और एक हमने नीचे खींच लिया, ठीक है। ये लाइन आपकी ऊर्जा को बता रही है। तो एक इलेक्ट्रॉन इसका, एक इलेक्ट्रॉन इसका यहाँ आ जाएगा, ठीक है, नीचे वाले में जिसकी ऊर्जा कम होगी। तो ये टू एस है, इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, सिग्मा टू एस, ठीक है, सिग्मा बंद सिग्मा ही बनेगा, एक एक बॉक्स है, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन एक ही बंध का निर्माण करते हैं, ठीक है। एक बक्से में दो इलेक्ट्रॉन आपके आ सकते हैं, ठीक है, और ये दो इलेक्ट्रॉन एक ही बंध का निर्माण करते हैं, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, सिग्मा। तो ये सिग्मा आ गया, ये सिग्मा स्टार टू एस, अगर बचे हैं इलेक्ट्रॉन तो हमारे पास बचे एक इलेक्ट्रॉन यहाँ बचा हुआ है, एक यहाँ बचा हुआ है, यहाँ कहाँ ये कहाँ पहुंच जाएगा, सिग्मा स्टार टू एस में पहुंच जाएगा और क्या बना लेगा, सिग्मा बंध का निर्माण करेगा। अब एक हमारे पास लास्ट ऑर्बिटल बचा हुआ है वन एस, ठीक है, नाइट्रोजन का वन एस ऑर्बिटल बचा हुआ है, जिसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, दो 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 इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, दोनों इसमें, इसमें भी दो, इसमें भी दो। अब देखो दो दो ऑर्बिटल हैं तो दो ही दो ही हमारे पास क्या बनेंगे, आणविक ऑर्बिटल बनेंगे, ठीक है। हमने इसको इस तरह से बना लिया है। तो यहाँ पर देखो वन है तो वन एस हो जाएगा, सिग्मा आगे लग जाएगा क्योंकि एक, एक हमारा जो उपकक्षक होता है इसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और वो एक ही बंध का निर्माण करते हैं, उसको हम सिग्मा बंध कहते हैं। तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से क्या आ जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन आपके यहाँ पर आ जाएंगे। फिर भी हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन यहाँ, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ बचा हुआ है। ये इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुंच जाएगा, एंटी बॉन्डिंग में, सिग्मा स्टार वन एस में पहुंच जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा क्या बन गया, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन अणु का आणविक कक्षक हमने बना दिए हैं, ठीक है। अब देखो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर हम लिखने की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यही हो जाएगा आपका। पहला क्या है, वन एस टू है, दूसरा क्या है, sigma star one S two, sigma one S two, sigma star one S two. ये यहाँ पर देखो, यहाँ लिख लो ऊपर, ये कह रहा है सिग्मा वन एस टू, दूसरा हो जाएगा हमारा sigma star one S two, और दूसरा क्या है हमारा two S two, two S में भी इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा टू एस टू और sigma two S two, sorry यहाँ पर sigma star two S two हो जाएगा। और हमारे पी में देखो, पी में कौन कौन से इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं, पी में देखो ये लिखना है आपको पूरा यहाँ से, पाई, पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई, क्या लिखना है, पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई। ये आप यहाँ पे इसको ब्रैकेट में भी लिख सकते हो, पाई टू पी एक्स ये किसके बराबर है, पाई, पाई टू पी वाई के बराबर है, ठीक है। दोनों में दो दो इलेक्ट्रॉन है। अच्छा, चाहे आप इसको इस, इस तरह से ब्रैकेट में अलग अलग बंद कर दो। और लास्ट में हमारा क्या रह गया है, यहाँ पर हमारा ये, इसके बाद में हमारा क्या बचा हुआ है, ये जेड वाला, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, सिग्मा टू पी जेड। तो ये आपका हो जाएगा पूरा इसका आणविक विन्यास, ठीक है, आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अब हम बात करते हैं इसकी बंध कोटि की। तो बंध कोटि हम कैसे निकालते हैं, N B minus N A upon two. तो एन बी, एन बी क्या होते हैं, जो हमारे बॉन्डिंग में भाग लेते हैं, ठीक है, जिनके ऊपर स्टार नहीं लगा होता है वो हमारे होते हैं एंटी बॉन्डिंग वाले। तो यहाँ देखो कितने हैं, दो इलेक्ट्रॉन आपके ये हो जाएंगे, दो इलेक्ट्रॉन आपके ये हो जाएंगे, और दो इलेक्ट्रॉन ये और दो इलेक्ट्रॉन ये, कितने हो गए इसमें, कितने हैं, दो। तो यहाँ देख लो कितने हो गए, चार।
ये देखो दो और दो चार और दो छः और ये दो आठ और ये नीचे आपके दो रह गए। कितने हो गए कुल मिला के? दस इलेक्ट्रॉन हो गए। दो दो चार और छः दस। तो एनबी में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे आपके? दस। कितने होंगे? दस। ठीक है, यहाँ पर देखो आठ लिखे हुए हैं, आपको दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर आठ लिखे हुए हैं और एंटी बॉन्डिंग में आपको दो दिखाई दे रहे हैं। तो देखो यहाँ से एंटी बॉन्डिंग में हमारे पास कितने हैं? एंटी बॉन्डिंग में हमारे पास दो हैं, दो ये वाले होंगे और दो ये वाले होंगे, स्टार वाले, वो एंटी बॉन्डिंग के होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर उनने दो इलेक्ट्रॉन इधर कम कर दिए हैं, इधर जेड वाले तो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से कम कर दिए। ठीक है, तो आप अगर यहाँ पर दस लिखोगे और यहाँ पर कितने लिखोगे? चार, तो कितना आ जाएगा आपका? यहाँ पर छः बचेगा। कितना बचेगा? छः। तो छः को तीन से भाग कर दो तो छः को दो से भाग कर दो तो कितना आ जाएगा? तीन। यानी कि हम कह सकते हैं कि नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में आपका जो बॉन्ड बनता है वो कितना होता है? तीन। यानी कि नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में कितने बंध बने रहते हैं? तीन बंध बने रहते हैं। अच्छा, नेक्स्ट हमारा है, अगला मॉलिक्यूल है हमारा ऑक्सीजन का। ठीक है, ऑक्सीजन का अणु। अब देखो इसमें ऊपर वाले में हमने देखा था सभी इलेक्ट्रॉन हमारे कैसे हैं? पेयरिंग में। सभी कैसे हैं हमारे? पेयरिंग। तो जहां पेयरिंग होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? डाया, यानी कि प्रतिचुंबकीय। ये हमारा कैसा होगा? प्रतिचुंबकीय होगा। ठीक है, तो ये हमारा कैसा हो जाएगा? प्रतिचुंबकीय। जहां सभी इलेक्ट्रॉन पेयर हो उसको हम डाया कहते हैं और वो कैसा होता है? प्रतिचुंबकीय होता है। अच्छा, अगला है हमारा सिक्स ऑक्सीजन अणु। क्या है हमारा? ऑक्सीजन अणु। तो ऑक्सीजन अणु की हम बात करते हैं तो वो कह रहा है ऑक्सीजन अणु दो ऑक्सीजन परमाणु के संयोग से बनता है। ठीक है, ठीक बात है, आपको पता होगा। ठीक है, प्रत्येक ऑक्सीजन परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है? One S two, two S two और टू पी फोर, क्योंकि इसमें आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने होते हैं? आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। होता है, कह रहा है इसके संयोजकता कोश में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसका आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहाँ पर आप लिख लेंगे, हम लिखेंगे यहाँ पर परमाणु, क्या लिखेंगे? परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम इस तरह से लिखेंगे। किस तरह से लिखेंगे? ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? आठ, तो क्या हो जाएगा? One S two, two S two और टू पी आपका कितना आ जाएगा? फोर। ठीक, इसी तरह से होगा आपका दूसरे परमाणु का। तो इसमें कुल मिलाकर कितने कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे? आठ इलेक्ट्रॉन ये हो जाएंगे प्लस आठ इलेक्ट्रॉन दूसरे को हो जाएंगे, तो कुल मिला के आपको कितने इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेंगे यहाँ पर? सोलह। यानी कि दो ऑक्सीजन परमाणुओं में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सोलह इलेक्ट्रॉन होते हैं। ठीक है, तो चूंकि कह रहा है ये, ये जो लाइन है ये हम पढ़ेंगे इसके बाद में, इसके बाद इसको बना लेने के बाद में। और यहाँ पर हम नीचे क्या लिखेंगे इसका आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। चलिए हमने क्या ले लिया है, एक ऑक्सीजन का अणु ले लिया है। क्या ले लिया है, ऑक्सीजन का अणु। ये है ऑक्सीजन का अणु, दो परमाणु से मिलकर बनता है, एक और एक परमाणु ये, दूसरा परमाणु ये है, ठीक है। तो सबसे बाहरी कोश इसकी क्या होगी, टू पी, कितने हैं टू पी में हमारे पास, टू पी फाइव, और यहाँ पर भी कितने हो जाएंगे, टू पी फाइव में सॉरी फोर होंगे, और यहाँ पर भी कितने होंगे हमारे, टू पी फोर। सबसे बाहरी कोश की, सबसे बाहरी कक्षा की अगर हम बात करें, ठीक है। तो सबसे पहले हमने टू पी ऑर्बिटल ले लिए हैं यहाँ से। तो देखो टू पी में कितने इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन। पहले एक एक इलेक्ट्रॉन भरेंगे, अगर इलेक्ट्रॉन बचता है तो हम क्या करते हैं, पेयरिंग करते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन गुणन करने लगते हैं, ठीक है, दो दो इलेक्ट्रॉन उसमें भरने लगते हैं। तो इसमें चार इलेक्ट्रॉन, इसमें चार इलेक्ट्रॉन, तो, अ, ऑर्बिटल कितने हैं हमारे पास, छह ऑर्बिटल हैं, ठीक है। तो छह ही ऑर्बिटल हमारे पास किसके बनेंगे, अणु के बनेंगे। तो यहाँ पर देखो अब कंडीशन ये आती है, अभी हमने पहले पढ़ा था भाई नाइट्रोजन का, ठीक है। नाइट्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन थे, चौदह इलेक्ट्रॉन थे। जब चौदह इलेक्ट्रॉन थे तो वहां पर इसका, इसका जो अरेंजमेंट है ये पूरे का, उसमें आपने यहाँ पर कुछ देखा होगा, देखो दोबारा से, ये नाइट्रोजन का, तो देखो यहाँ पर जो हमारे पाई बॉन्ड होते हैं, ये पाई बॉन्ड कम ऊर्जा स्तर में जाते हैं, ठीक है। जब चौदह तक इलेक्ट्रॉन होते हैं तो पाई बॉन्ड हमारे क्या होते हैं, सबसे नीचे रहते हैं दोनों में, ठीक है, एंटी बॉन्डिंग में भी और बॉन्डिंग में भी। जब इलेक्ट्रॉन हमारे सोलह से, चौदह से ऊपर बढ़ जाते हैं, इलेक्ट्रॉन चौदह से ऊपर बढ़ जाते हैं तो क्या हो जाता है, देखो जो नीचे सबसे नीचे होता है कम ऊर्जा एनर-, कम एनर्जी लेवल का, वो थोड़ा सा ऊपर पहुंच जाता है खसक के, यानी कि दोनों पी जो हमारे पी, अ, पाई और, अ, पाई बॉन्ड होते हैं वो दोनों पास पास आ जाते हैं, सिग्मा बॉन्ड दोनों अलग अलग दूर पहुंच जाते हैं, ठीक है। यानी कि सिग्मा बॉन्ड की एनर्जी बहुत ज्यादा हो जाएगी और पाई बॉन्ड की एनर्जी इनमें दोनों आपस में कैसी हो जाएगी, कम हो जाएगी। ये एनर्जी लेवल को आपको बता रहा है। अब यहाँ पर हमने देखो ये बना लिया सिग्मा टू पी और ये दो हैं तो इनको क्या लिखेंगे, स-, pi two P X pi two P Y, यहाँ लिखेंगे sigma star, sorry pi, pi star two P X pi star two P Y, और ये हमारा ऊपर सबसे क्या आ जाएगा, sigma star two P Z. अब देखो यहाँ से इलेक्ट्रॉन भरने शुरू करते हैं, ठीक है। पी से इलेक्ट्रॉन उठाओ, एक एक उठाओ, कहाँ डाल दो, सबसे पहले डाल दो sigma two P, two P Z वाले में, तो क्या हो जाएगा sigma two P Z square. अब एक एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से और उठाओ, कहाँ डाल दो, ये डाल दो पाई टू पी जेड वाले में, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से उठाए, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, तो, तो पाई टू पी जेड वाला हमारा भर गया। एक एक इलेक्ट्रॉन और उठाओ यहाँ से, तो कहाँ पहुंच जाएगा, पाई टू पी वाई वाले में पहुंच जाएगा। क्या इलेक्ट्रॉन बचा है, ये हमारे पास लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन अभी बचा हुआ है, तो एक इलेक्ट्रॉन हम यहाँ भर देंगे, दूसरा इलेक्ट्रॉन हम कहाँ भर देंगे, pi star two P Y में, क्योंकि पहले हम एक एक इलेक्ट्रॉन भरते हैं, ठीक है, जब तक कि हमारे पूरे सभी उपकक्षक ना भर जाएं, जब तक हम एक एक इलेक्ट्रॉन करके भरते हैं, और अगर भर जाते हैं इलेक्ट्रॉन हमारे पास बचे रहते हैं तो हम क्या करते हैं, पेयरिंग करना शुरू कर देते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉनों का युग्मन करना शुरू कर देते हैं। तो ये हमने पी कक्षक भर लिया है। अब देखो एस कक्षक अभी बचा हुआ है ऑर्बिटल का हमारे पास।
टू एस और वन एस। ये हमने टू एस ले लिया किसका, ऑक्सीजन का। ऑक्सीजन का हमारा क्या है टू एस, जिसमें हमारे कितने इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन है दोनों तरफ, टू एस टू। तो ये हमने बना लिया two S two, two S two. अब देखो दो कक्षक हैं परमाणुओं के, तो दो ही ऑर्बिटल कक्षक बनेंगे, तो हमने एनर्जी गैप से दो कक्षक बना लिए हैं अणुओं के, ठीक है। एक हमारा क्या होगा सिग्मा टू एस, दूसरा क्या होगा सिग्मा स्टार टू एस। अब देखो एक एस, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से कहाँ पहुंच जाएंगे, सिग्मा टू एस में, ठीक है। तो यहाँ पर एक बॉन्ड बन जाएगा सिग्मा टू एस टू, और एक इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है इसका, एक इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है इसका, ये कहाँ पहुंच जाएंगे, एंटी बॉन्डिंग में पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा sigma star two S two, क्या बन जाएगा sigma star two S two. इसी तरह से ऑक्सीजन का हमारा जो सबसे अंदर वाला कोष है जिसको हम कहते हैं एस, वन एस टू और सॉरी वन एस टू, इसमें भी दो दो इलेक्ट्रॉन अभी प्रेजेंट है, ठीक है। अब ये भी आपस में मिलके क्या बनाएंगे, आणविक कक्षक बनाएंगे। तो ये हमारे दो कक्षक हैं ऑर्बिटल, दो परमाणु कक्षक हैं, तो दो ही आणविक कक्षक बनेंगे। तो हमने डिफरेंट एनर्जी के दो आणविक कक्षक खींच लिए हैं, ऊपर ऊर्जा ज्यादा है, नीचे वाले की ऊर्जा कम है। तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से आएगा, इन दोनों में एक एक इलेक्ट्रॉन भर जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, पाई बॉन्ड का, सॉरी सिग्मा बॉन्ड का निर्माण हो जाएगा। इसलिए हम कहते हैं सिग्मा वन एस, ठीक है। ऊपर पहुंच जाता है, इसको प्रतिबंधी कहते हैं, एंटी बॉन्डिंग का कहते हैं। एक इलेक्ट्रॉन यहाँ बचा हुआ है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ बचा हुआ है, तो sigma star one S two ये बन जाएगा। अब देखो इनको सबको आप क्रम से लिख दोगे, sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, sigma star two S two, उसके बाद आपका क्या है sigma two P Z, pi two P X बराबर पाई टू पी वाई, और उसके बाद क्या है pi two P X, pi star two P X one, pi, pi star two P Y one. ये आपका क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पर देखो लिख रहा हूँ, सबसे पहले हमने क्या देखा था सिग्मा वन एस टू, उसके बाद sigma star one S two, one S two, यहाँ पर वन है sorry, sigma star one S two, उसके बाद हमने देखा था सिग्मा टू एस टू, उसके बाद था sigma star two S two, उसके बाद क्या आ गया, उसके बाद जब हम ऊपर आ गए तो हमें क्या मिला, यहाँ पर देखो ये, ये वाला, इसमें आपको यहाँ पर दिखाई देता होगा यहाँ नीचे में, तो यहाँ पर क्या है आपका सिग्मा टू पी जेड। इसके बाद जब आप ऊपर बढ़ोगे तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा आपको पाई टू पी एक्स बराबर पाई टू पी वाई, दोनों पे दो दो इलेक्ट्रॉन होंगे, चाहे तो इनको दोनों को अलग अलग ब्रैकेट में आप बंद कर सकते हो। उसके बाद क्या था हमारा, उसके बाद हमारा है pi star two P X one और pi star two P Y one, ठीक है। ये आपका हो गया ऑक्सीजन अणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक है, आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो अब यहाँ पर अगर हम बात करें, देखो इसमें आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, देते होंगे अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, ये एक एक इस, pi star two P X one और pi star two P Y one, इन दोनों में एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। तो जहाँ अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है, जब अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है तो उसको हम कहते हैं अनुचुंबकीय। क्या कहते हैं? अनुचुंबकीय। चुम, सॉरी यहाँ लिख लो, अनुचुंबकीय। तो इसकी प्रकृति आपकी कैसी हो जाएगी? इसकी प्रकृति हो जाएगी अनुचुंबकीय, यही ऊपर देख पा रहे हो, अनुचुंबकीय हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि इसमें इल-, इलेक्ट्रॉन कैसे हमारे अयुग्मित हैं। हम अब अगर हम बात करें इसके Bond order की, ठीक है, तो Bond order में यहाँ पर देखो ये बंद कोटि, ऑक्सीजन अणु में बंद कोटि, N B minus N A upon two, formula लगा दो यही, N B minus N A upon two. N B जो जिनके ऊपर स्टार नहीं लगा होता उनको हम एन बी वाले पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये दो हो जाएंगे, टू पी वाई जेड और टू पी वाई और टू पी एक्स में कितने हो गए चार, और ये टू पी जेड में हमारे कितने थे दो, तो कितने हो गए छः, और दो इलेक्ट्रॉन हमारे क्या है इसमें आठ, और दो इलेक्ट्रॉन हमारे कहाँ है इसमें, तो कितने हो गए दस। एन बी कितने हमारे दस इलेक्ट्रॉन। और हम बात करें एन ए की, तो एन ए में मतलब स्टार वाले इलेक्ट्रॉन कितने, इसमें आप काउंट कर लेना, ठीक है, अच्छे से आपको पता चल जाएगा। इसमें जितने भी आपकी स्टार स्टार वाले इलेक्ट्रॉन है वो काउंट कर लेना। दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं आपको स्टार में, और दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे स्टार में दिखाई दे रहे हैं, कितने हो गए चार, और दो इलेक्ट्रॉन आपको यहाँ पे स्टार में दिखाई दे रहे हैं, छह हो गए। तो हम क्या करेंगे दस माइनस छः, क्या करेंगे यहाँ पर ten minus six, sorry ten minus six upon two, तो ये कितना हो जाएगा फोर, फोर अपॉन टू, यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका फोर अपॉन टू, मतलब कि यहाँ पर क्या आ जाएगा, अ, टू। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा ऑक्सीजन मॉलिक्यूल होता है इसके बीच में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो सॉरी कितने बंध होते हैं, दो। ये दो बंधों द्वारा आपस में जुड़ा रहता है। अच्छा चलिए, अर्थात ये लिखा है, अर्थात ओ टू अणु में परमा-, ऑक्सीजन परमाणु परस्पर दो बंध द्वारा जुड़े रहते हैं, जिनमें एक सिग्मा और एक पाई बंध होता है। ये जो बंध होता है इनमें एक कैसा बना था हमारा ऊपर, एक सिग्मा बंध बना था और एक क्या बना था हमारा पाई बंध। यहाँ पर एक सिग्मा और एक पाई बंध होता है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल। नेक्स्ट हमारा है फ्लोरीन का मॉलिक्यूल, ठीक है, किसका, फ्लोरीन का अणु। चलिए हम बात करते हैं फ्लोरीन के अणु के बारे में। सॉरी क्या हो गया, फ्लोरीन का अणु, फ्लोरीन मॉलिक्यूल। फ्लोरीन अणु दो फ्लोरीन परमाणुओं के संयोग से बनता है।
प्रत्येक फ्लोरीन परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होता है? One S two, two S two और टू पी फाइव। ये एक, एक का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, दूसरे का भी क्या होगा? यही होगा। तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है? दो, दो, चार और पांच, नौ। तो एक में कितने हो गए? नौ प्लस दूसरे में भी नौ होंगे तो कितने हो जाएंगे? अट्ठारह हो जाएंगे। कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे? अट्ठारह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। अट्ठारह इलेक्ट्रॉन जब चौदह से ऊपर इलेक्ट्रॉन हो जाए तो हम ऑक्सीजन की तरह ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाते हैं, ठीक है। आगे कह रहा है इस प्रकार F परमाणु की संयोजकता कोश कितने होते हैं? उसमें सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। संयोजकता कोश यानी कि बाहरी कोश टू एस टू और टू पी फाइव, ये इनकम्प्लीट है तो इसमें कुल मिलाकर कितने होगा? सात। इसी को कहते हैं संयोजकता कोश इलेक्ट्रॉन, ठीक है, या संयोजी इलेक्ट्रॉन। तो एफ टू अणु की सभी आणविक कक्षकों में युग्मित इलेक्ट्रॉन है, अतः इसकी प्रकृति कैसी होगी? चुंबकीय होगी। जब सभी इलेक्ट्रॉन हमारे कैसे होंगे? युग्मित, तो उसकी प्रकृति कैसी हो जाएगी? चुंबकीय होगी। ये हमें कब पता चलेगा? जब हम आणविक ऑर्बिटल बना लेंगे, ठीक है। परमाणु ऑर्बिटल, परमाणु, अ, कक्षक से ये हमें पता नहीं चलेगा, ठीक है। चलिए हम बनाते हैं आणविक ऑर्बिटल किसका? फ्लोरीन मॉलिक्यूल का, ओके। तो हमने ले लिया यहाँ पर एक, ये है हमारे पास फ्लोरीन का अणु। तो फ्लोरीन दो परमाणुओं से मिलकर बना होगा, एक फ्लोरीन का परमाणु और ये दूसरे फ्लोरीन का परमाणु हो जाएगा यहाँ पर, ठीक। अब देखो फ्लोरीन का सबसे लास्ट कोश क्या है? टू पी, टू पी में कितने? फाइव। यहाँ पर भी हमारे टू पी में कितने इलेक्ट्रॉन है? फाइव इलेक्ट्रॉन है। <clears throat> अब हमने इनको पी में, पी में फिल कर लिया है, ठीक है, एक एक करके। इसमें पांच इलेक्ट्रॉन हो गए हमारे और इसमें भी पांच इलेक्ट्रॉन हो गए। अब देखो कितने कक्षक हैं टू पी के? छह कक्षक हैं, तीन कक्षक इसके हैं और तीन कक्षक यहाँ। तो हमारे जो आणविक कक्षक होंगे वो कितने हो जाएंगे? छह हो जाएंगे। तो छह हमने जो, जैसे कि हमने जाना था कि जब चौदह से ऊपर इलेक्ट्रॉन हमारे बढ़ जाते हैं किसी भी अणु में तो उनका इलेक्ट्रॉनिक, उनका आणविक, आणविक कक्षक हम इस तरह से बनाते हैं, ठीक है। जो हमारा पीजेड होगा उसको सबसे नीचे रखेंगे कम ऊर्जा में, और इसको अगर एंटीबॉन्डिंग में पहुंचाएंगे तो सबसे ऊपर पहुंचा देंगे हाईएस्ट में, यानी कि जो, अ, पा-, स-, पाई टू पी एक्स और pi two P Y, pi two P Y होंगे हमारे, ये दोनों पास पास में रहेंगे, ठीक है। लगभग इनकी ऊर्जा कैसी होगी? लगभग, लगभग एक दूसरे से बहुत कम अंतर होगा इनमें, और इनमें ज्यादा अंतर होगा। तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से ले लो, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से ले लो, कहाँ भर दो आप? सिग्मा टू पी जेड, तो क्या हो जाएगा? Sigma two P Z square. एक इलेक्ट्रॉन और यहाँ से उठाओ, एक इलेक्ट्रॉन और यहाँ से उठा लो, ये कहाँ पहुंचा दो? पाई टू पी जेड में, तो पाई टू पी जेड भर जाएगा। बच्चे एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से उठा लो टू पी एक्स वाले से, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से उठा लो, तो ये कहाँ पर आ जाएगा आपका टू पी, अ, बाई, तो यहाँ पर स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर भी आपका क्या हो जाएगा? Square, two P X square और टू पी वाई स्क्वायर। अब देखो इलेक्ट्रॉन हमारे पास बचा हुआ है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर बचा है, एक यहाँ, दो इधर बचे हैं और दो इले-, इलेक्ट्रॉन अभी आपके पास यहाँ बचे हुए हैं, तो चार इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं। तो चार इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से उठा लो, एक इलेक्ट्रॉन आप अपना ये यहाँ से उठा लो, कहाँ पहुंचा दो? पाई स्टार, ये सिग्मा नहीं है, पाई स्टार है, ठीक है, pi star two P X.
दो इलेक्ट्रॉन आ गए, एक जो लास्ट वाला बचा हुआ इलेक्ट्रॉन है इसको उठा के कहाँ पहुंचा दो, pi star two P by में। तो ये आपका क्या हो गया, पी वाला ऑर्बिटल जो है बन गया, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या बचा हुआ है, एस ऑर्बिटल, ठीक, ये हमने ले, ये हमारा क्या है, एस ऑर्बिटल है, ठीक है। किसका, <clears throat> जो हम बना रहे हैं फ्लोरीन का मॉलिक्यूल, उसका हमारा क्या है, ये एस ऑर्बिटल बचा हुआ है। तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, बे एस ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर भी दो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर भी दो इलेक्ट्रॉन है। कितने एस ऑर्बिटल हमारे पास, दो एस ऑर्बिटल हैं, तो बनने वाले आणविक ऑर्बिटल भी हमारे कितने बनेंगे, दो ही बनेंगे, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना। तो हमने क्या खींच लिया, खींच लिए दो ऑर्बिटल और दोनों में ऊर्जा का डिफरेंस हमने दिखा दिया है। तो एक ये हमारा क्या है, टू एस है, तो एस को हम ऐसे लिखेंगे टू एस, और सिग्मा क्या बताएगा, सिग्मा बताता है हमारा एस ऑर्बिटल की स्थिति को, ठीक है, यानी कि एस ऑर्बिटल को बताता है ग्रीक भाषा में। वैसे हम परमाणु कक्षक पढ़ते हैं तो एस पी डी से डिनोट करते हैं। तो ये टू एस हमने बना लिया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से लो, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से लो, ये पूरा भर जाएगा आपका टू एस वाला, तो क्या हो जाएगा टू एस टू। अब बचा हुआ एक इलेक्ट्रॉन यहाँ बचा हुआ है आपके पास, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ बचा हुआ है, दोनों उठा लो, कहाँ पहुंच जाएंगे, सिग्मा स्टार और टू एस टू। ये हो गया आपका कंप्लीट टू एस वाला। इसी तरह से हम देखते हैं वन एस वाले को, किसको, लास्ट में जो हमारा बचा हुआ है वन एस वाला, ठीक है। तो वन एस वन एस कितने हम, हमारे पास कितने ऑर्बिटल हैं परमाणु के, दो ऑर्बिटल हैं, तो आणविक परमाणु भी कितने बनेंगे, दो बनेंगे, ठीक है। ये एनर्जी डिफरेंस है। तो यहाँ पर हमने क्या ले लिया, वन एस है तो वन एस ले लो, और एस ऑर्बिटल है इसलिए क्या ले लिया यहाँ पर सिग्मा ले लिया, ठीक है। तो वन एस वन, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से ले लो, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से ले लो, कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे आपके, दो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, और ये हमारा उपकक्षक पूरी तरह से भर जाएगा। बचा हुआ एक इलेक्ट्रॉन यहाँ है, बचा हुआ एक इलेक्ट्रॉन है, इन दोनों को कहाँ पहुंचा दो आप, एंटी बॉन्डिंग में पहुंचा दो, ठीक है, ऊपर पहुंचा दो। तो क्या हो जाएगा, sigma star one S two, यहाँ पर भी कितने इलेक्ट्रॉन है, दो, और यहाँ पर भी कितने इलेक्ट्रॉन होगा, दो। अब देखो इन्हीं को, इन्हीं को अगर आप क्रम से लिख दोगे तो वही आपका क्या बन जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बन जाएगा, ठीक है। इलेक्ट-, आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, अणु का पढ़ रहे हैं तो अणु का ही बनेगा। अच्छा, ये फ्लोरीन वाला है, ये वाला यहाँ पर, तो इनको आप सेपरेट कर लो, या मैं चाहे तो आपको यहाँ पर लिख दे रहा हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, ये यहाँ पर लिख लो, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसका है, अणु का। तो सिग्मा वन एस टू और सिग्मा स्टार आपका हो जाएगा वन एस टू, ठीक, ये हो गया आपका एस वाला। दूसरे में चलोगे तो आपका हो जाएगा सिग्मा, सॉरी यहाँ सिग्मा है, सिग्मा टू एस टू और सिग्मा स्टार आपका क्या हो जाएगा two S two, sigma two S two और sigma star two S two, ये आपका यहाँ तक भर गया, ठीक है, एस ऑर्बिटल। अब ऊपर पहुंचोगे तो आपको क्या मिलेगा, सिग्मा टू पी जेड, क्या मिलेगा आपको, सिग्मा टू पी जेड। तो आपको यहाँ पर क्या भरना है, sigma two P Z, two electron इसमें भी है। इससे थोड़ा ऊपर जब आप बढ़ते हो तो आपको क्या मिलता है, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है पाई टू पी एक्स क्या मिलता है, पाई टू पी एक्स और, अ, pi two P X two, और आपको मिलता है यहाँ पर pi two P Y two, ठीक। इसके जब आप ऊपर बढ़ोगे, इसके जब आप ऊपर बढ़ते हो तो आपको यहाँ पर क्या मिलता है, ये मिलता है स्टार वाला पाई स्टार। अब देखो दोनों में दो दो इलेक्ट्रॉन है, pi star two P X two, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा pi star two P X two और यहाँ पर हो जाएगा आपका pi star two P Y two. तो ये आपका क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक है। सबसे लास्ट वाले में कुछ भी नहीं भरा है। तो यहाँ पर देखो <clears throat> आपको कोई भी इलेक्ट्रॉन, अ, ऐसा नहीं दिखाई देगा, देता होगा जो कैसा हो, अनपेयर्ड हो। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा फ्लोरीन का मॉलिक्यूल है इसमें सभी इलेक्ट्रॉन कैसे होते हैं, पेयर्ड होते हैं। कोई भी यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपको इसमें देख लेना नहीं दिखाई दे रहा है। जब पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, डाया, यानी कि प्रतिचुंबकीय। इसकी मतलब प्रकृति कैसी होगी, प्रतिचुंबकीय प्रकृति होगी, ठीक है, किसकी, फ्लोरीन मॉलिक्यूल की। अच्छा, अब हम बात करते हैं इसके बंध कोटि की, अणु में बंध कोटि की, कितने बंध बनते हैं फ्लोरीन मॉलिक्यूल के बीच में। तो N B minus N A, N B जिनमें स्टार नहीं लगा होता वो सब हमारे एन बी के यानी कि बॉन्डिंग के बंध बनाने में भाग ले रहे होते हैं वो सभी इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ से देख लो, दो इलेक्ट्रॉन आपको वन एस टू में मिल जाएंगे और दो इलेक्ट्रॉन यहाँ मिल जाएंगे टू एस टू में, कितने हो गए चार। दो इलेक्ट्रॉन यहाँ मिल जाएंगे आपको sigma two P two P Z two में, कितने हो गए छः। और आपके दो इलेक्ट्रॉन यहाँ pi two P X square और दो इलेक्ट्रॉन यहाँ pi two P Y square, कितने हो गए दो, दो चार और दो छः और दो आठ दो दस, दस इलेक्ट्रॉन ये हो गए आपके, ठीक। तो यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे आपके, मान लो यहाँ पर हमारे हो गए दस इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे ये, यहाँ देख लो ऊपर, यहाँ N B minus N A बटे दो। तो एन बी में हमने कितने देखे थे, दस इलेक्ट्रॉन, और इसमें देख लो कितने बचे हुए हैं आपके इलेक्ट्रॉन, ये एंटी बॉन्डिंग वाले दो इलेक्ट्रॉन ये हैं सिग्मा स्टार बने, और दो इलेक्ट्रॉन ये हो गए, कितने हो गए चार, और आपके दो इलेक्ट्रॉन ये हो गए चार और दो छः, और दो इलेक्ट्रॉन आपके ये हो गए, कितने हो गए आठ इलेक्ट्रॉन हो गए आपके ये। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, दस माइनस आठ बटे दो, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका दो बटे दो यानी कि एक। तो Bond order कितना आ जाएगा इसमें, एक आ जाएगा, ठीक है। Bond order कितना आ जाएगा एक, यानी कि फ्लोरीन, फ्लोरीन के बीच में कितना बंध बना होगा, एक बंध बना होगा। अच्छा, अर्थात कह रहा अर्थात एफ टू अणु में फ्लोरीन परमाणु परस्पर सिग्मा बंध द्वारा जुड़े रहते हैं। इनका आणविक ऊर्जा आरेख चित्र में जैसे कि आपने अभी देखा था। <clears throat> तो यहाँ तक तो हमने दे-, बात की थी, जितने भी हमको उसने दिए थे आणविक कक्षक बनाने को वो हमने ब-, बना दिए हैं, और सभी का आणविक कक्षक का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी आपने भर दिया है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या पूछा था, इसी में आपसे कुछ थोड़ा और पूछ लिया गया था, वो आपका कुछ इस तरह से है। देखो कह रहा है अणुकक्षक, अणुकक्षक सिद्धांत के आधार पर बताएं कि जो ऑक्सीजन है वो तो हमारा अनुचुंबकीय होता है और जो हमारा नाइट्रोजन है वो कैसा होता है, प्रतिचुंबकीय होता है। बस हमें यही बताना है, इसके बाद हमारा क्वेश्चन हो जाएगा पूरा, ठीक है। चलिए हम आगे चलते हैं। ये आ गया आपका, ये, ये आठ, ये आ गया आपका ये बी वाला क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ से कह रहा है O2 अनुचुंबकीय, N2 प्रतिचुंबकीय क्यों, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर देखो कारण, जैसे कि अभी हमने N2 और O2 का आणविक कक्षक बनाया था, उसमें ही हमने देखा था कि जहां पर हमारे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन थे और जहां पर हमारे पेयर्ड इलेक्ट्रॉन थे, तो हमने देखा था कि जो हमारा ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल था, पहले हम नाइट्रोजन की बात करते हैं, ठीक है। कह रहा है नाइट्रोजन अणु के अणुकक्षक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में सभी इलेक्ट्रॉन कैसे युग्मित, यानी कि नाइट्रोजन के अणुकक्षक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं था, सभी इलेक्ट्रॉन कैसे थे, पेयर। तो हम जानते हैं जहां पर इलेक्ट्रॉन पेयर होते हैं वो कैसा होता है हमारा डाया, जिसको हम क्या कहते हैं, प्रतिचुंबकीय। तो बस यही कारण है कि जो नाइट्रोजन हमारा है वो प्रतिचुंबकीय, क्यों, क्योंकि इसके आणविक इलेक्ट्रॉन, आणविक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में, आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में कोई भी इलेक्ट्रॉन जो है, अ, अनपेयर्ड नहीं है, यानी कि सिंगल नहीं है, ठीक है। और कह रहा है जबकि ऑक्सीजन कैसा हमारा अनुचुंबकीय, तो यहाँ देख लो, अतः नाइट्रोजन की चुंबकीय, नाइट्रोजन की प्रकृति कैसी हो जाएगी, प्रतिचुंबकीय हो जाएगी, सभी इलेक्ट्रॉन कैसे हैं, युग्मित। इसके विपरीत ऑक्सीजन अणु की, ऑक्सीजन अणु का जब हमने आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरा था तो उसमें क्या देखा था, सबसे लास्ट वाले में हमने देखा था जो हमारा pi star two P X था उसमें भी एक इलेक्ट्रॉन था, और pi star two P Y था वहां पर भी हमारा एक इलेक्ट्रॉन था। तो हमें देखने को मिला कि उनमें जो इलेक्ट्रॉन थे वो हमारे कैसे थे, अनपेयर्ड थे, यानी कि सिंगल इलेक्ट्रॉन थे। बस यही कारण है pi star two P X और pi star two P Y, इनमें क्या है, आणविक कक्षकों में एक एक इलेक्ट्रॉन उपस्थित था। का-, कितना था, एक एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। Pi star two P X में एक इलेक्ट्रॉन था और हमारा pi star two P Y में भी हमारा एक इलेक्ट्रॉन था, ठीक है। बस यही कारण है जहां इलेक्ट्रॉन अयुग्मित होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, अनुचुंबकीय। क्या कहते हैं, अनुचुंबकीय। तो बस इन दोनों में आपको केवल यही लिख देना है कि जो हमारा नाइट्रोजन अणु, नाइट्रोजन का अणु होता है उसके आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में सभी इलेक्ट्रॉन कैसे होते हैं, युग्मित होते हैं। अतः यही कारण है कि एक ऐसा हमारा कैसा होगा, हमारा प्रतिचुंबकीय होगा। और जो हमने ऑक्सीजन का आणविक ऑर्बिटल देखा था उसमें जब हमने उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरा था तो वहां पर हमने देखा था कि <clears throat> जो हमारा पाई टू पी Pi star two P X था उसमें भी एक इलेक्ट्रॉन था, और pi star two P Y था उसमें भी हमारा एक इलेक्ट्रॉन था। यानी कि इलेक्ट्रॉन हमें कैसे मिले थे, वहां पर अनपेयर्ड मिले थे। यही कारण है कि हम उसको कह सकते हैं वो कैसा होगा हमारा, जहां अनपेयर्ड होगा वहां हम क्या कहेंगे अनुचुंबकीय। आ से अनपेयर्ड और आ से अनुचुंबकीय। तो आपको ज्यादा करो तो आपको अधिक से अधिक आप क्या कर सकते हो, ये नोट और कर देना, ठीक है। दोनों के आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप लिखना चाहो तो लिख देना। के के यहाँ पर ये जो के के लिखा है ये आपको बताएगा सिग्मा वन एस और sigma star one S two, ठीक है। इसकी जगह पे क्या लिख दिया इन्होंने, के के लिख दिया। जहां के के लिखा है सिग्मा वन एस और सिग्मा स्टार वन एस। <clears throat> के के इसलिए लिख दिया क्योंकि जो हमारा एस होता है वो सबसे पहला सेल होता है, और पहले सेल को हम किससे प्रदर्शित करते हैं, के, फिर दूसरे सेल को एल, तीसरे सेल को एन, इस तरह से। तो सबसे पहला सेल एस है, उसको हम किस, किससे प्रदर्शित करते हैं, के से, इसलिए इन्होंने यहाँ पर दो बार के के लिख दिया है, के सिग्मा, सिग्मा वन एस और सिग्मा स्टार वन एस। और बाकी ये आपका किसका आ जाएगा, नाइट्रोजन का आणविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आ जाएगा, ठीक है। Sigma two S two, sigma star two S two, pi two P X two, और ये बराबर हो जाएगा pi two P Y two के। इन, ये दोनों कैसे होते हैं, आपस में बराबर होते हैं, जो क्या बनाते हैं, पाई बॉन्ड का निर्माण करते हैं। और ये आपका आ जाएगा sigma two P Z square. इसी तरह से आप ऑक्सीजन का लिख देना। ऑक्सीजन का क्या है, यहाँ तक आपको दे रखा है बस। चलिए आज का क्वेश्चन बस यही था हमारा, ठीक है। जो हमें मॉलिक्यूल दे रखे होंगे उसमें हमसे क्या पूछ लेगा, Bond order पूछ लेगा, ठीक है, चुंबकीय प्रकृति पूछ लेगा कैसी है कैसी नहीं है, और उनका आणविक आरेख ऊर्जा स्तर पूछ लेगा कि इनका आणविक, अ, अणुओं का ऊर्जा स्तर आरेख बनाइए, तो आप इस तरह से बना सकते हैं, ठीक है। और अनुचुंबकीय प्रतिचुंबकीय कोई भी पूछ ले, यहाँ पर नाइट्रोजन और ऑक्सीजन दे रखा है, इसके अलावा अगर आपको कोई भी मॉलिक्यूल दे दे तो आप इसी के अनुसार बता सकते हैं। यानी कि आणविक ऑर्बिटल भरेंगे, अगर इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड है यानी कि अयुग्मित है तो आप क्या कह देंगे उसको अनुचुंबकीय। इलेक्ट्रॉन अगर सभी पेयर हैं यानी कि युग्मित हैं तो क्या कह देंगे आप उसको प्रतिचुंबकीय कह देंगे, ठीक है। धन्यवाद। तो अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें, और लाइक करने के बाद आप ऑल नोटिफिकेशन पे प्रेस कर दें जिससे कि आपको सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। मैं यहाँ पर लगातार क्लासेस लेता रहूँगा। आपका BSc पार्ट 1 सेमेस्टर 1 का जितना भी क्वेश्चन है फंडामेंटल केमिस्ट्री, मैं आपको सभी जितना भी इंपॉर्टेंट है वो सभी मैं आपको यहाँ पर करा दूंगा और इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। धन्यवाद, बने रहिए हमारे साथ। के बाय।